हमारा जो मुदारिया है it has three moods right moods of मुदारिया। Moods इसके तीन मूड्स होते हैं। मूड्स ऑफ़ इम्परफेक्ट टेंस तीन मूड्स है हमारे। एक है हमारा मरफू और दूसरा है मंसूब और तीसरा है मजरूर राइट
जी।
जी कहाँ से मजरूर है? वर्ब is never मजरूर it is मजजूम।
मज मजज़ूम।
मजजूम। मरफू you call it as nominative right? Mansub you call it as accusative. And majzoom you call it as jussive right? Subjective भी कहीं पे आता है but jussive is the right word. <clears throat> Jussive case right? तो हमारे कुछ ऐसे पार्टिकल्स ऐसे हैं कि जब भी वो मुदारिया के ऊपर दाखिल होंगे वो मुदारिया को मंसूब करते हैं या मजजूम करते हैं ठीक है? ये हमें चीज़ पता है। कैन you tell me मजजूम कौन सा वाला पार्टिकल करता है? जैसे मेरे पास है जहबा जहबा मींस ही वेंट ठीक है? और ये क्या है? मरफू है। It is मरफू। मेरे पास है सॉरी ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। It means zahaba. <laughs> Zahaba means he went, but this is not marfu, this is mabni, right? Because this is past. So we have yazhabu. Yazhabu. Now he goes. Now this is marfu, huh? ठीक है? इसको तो हम कुछ नहीं कर सकते because it's past, so we'll keep the past away for the time being. तो मेरे पास यज़हबु है, यज़हबु is marfu. So we have yazhabuna, yazhabuna, yazhabuna. It's also marfu. What is the alamatu raf? It is alwaw. It tells me, sorry, it's the subut noon. What happened to me today? Subut noon, subut noon. ठीक है <clears throat> ठीक है ना? So we have yazhabuna. Are you with me here? Are you here?
Ji sir.
मेरे को एक चीज़ बताइए, मुद्दारिया को मजजूम कैसे करेंगे?
तज़हब करने।
वो तो पता है तज तजहब यजहबु कौन सी चीज़ करेगा?
अलामत मुज़ारिया को ड्रॉप करने के लिए।
वो तो है, लेकिन कौन सी चीज़ वो करेगा? क्यों करूँ मैं?
कोई चीज़ होगी ना जब मैं इसको मजजूम करूँ, ऐसे तो हवा में मजजूम नहीं करूँगा ना। जैसे मुझे मेरे पास मेरे पास नाउन है, मेरे पास है अल मदरसतु, मैं उसको मजरूर कर रहा हूँ जब हर्फ जर आ गया, फ़ी मदरसा ती, राइट? तो मैंने किसी वजह से इसको मजरूर कर दिया। मैं ये नहीं कह रहा हूँ इसकी मजरूर फॉर्म क्या है नाउन की, मैं कह रहा हूँ ये मजरूर क्यों हो रहा है। तो you say that हर्फ जर आ गया तो ये मजरूर हो गया। इसी तरीके से मैं कह रहा हूँ मेरे पास मुदारिया है तो ये तो मजजूम होगा, ये तो मंसूब भी होगा, लेकिन मेरा क्वेश्चन आपसे ये है कि ये इसको कौन सी चीज़ मजजूम कर रही है? Can you tell me something जिससे मैं इसको मजजूम करूँ? यजहब ही है, यजहबू है, लेकिन कौन सी चीज़ को मजजूम करेगी? Can you tell me anything that makes it मजजूम? आपको क्वेश्चन समझ आ गया? मेरी मेरी बात समझ आ गई? What I am asking
नहीं।
समझ आ गया? क्वेश्चन समझ आ गया कि नहीं?
जी नहीं।
नहीं आया ना समझ? हम्म,
नहीं।
क्वेश्चन समझ आया नहीं आया वो तो बताइए।
नहीं नहीं क्वेश्चन समझ नहीं है।
मेरे पास है अल मदरसतु, ठीक है, is it मरफू और मजजूम और मजरूर?
हम्म, मरफू।
मरफू। अब इसको मैं मुझे मजरूर करना है, मैं कैसे करूँ? कोई चीज उसको मजरूर करेगी ना, वो है फी,
हर पेजर। हम्म,
फी मद रसती, ठीक है, हो गया ना मजरूर। ये मजरूर क्यों हो गया?
हम्म,
इसको किसने मजरूर किया? फी। इसी तरीके से मेरा क्वेश्चन ये है कि जब ये मजजूम हो रहा है, ये तो मुझे पता है मजजूम ऐसे होगा, लेकिन इसको कौन सी चीज मजजूम करेगी? कौन कौन सी चीज? या एक चीज बता दिया, एक से ज्यादा चीज जो भी बता सकते हो। जैसे यहाँ पे हर्फ जर ने खुद बता दिया, हर्फ जर ने कर दिया, हर्फ जर आ गया तो ये मज, मजरूर हो गया। तो मैं कह रहा हूँ कि जो मेरा मुदारिया है, ठीक है, उसको कौन सी चीज मजजूम कर रही है, कौन सी चीज उसको जिस तरह, तो क्या बोलेंगे उसको?
कमांड।
कमांड क्या बोलेंगे? तो क्या बोलेंगे उसको? कमांड नहीं बोलेंगे उसको, बोलेंगे कौन सी चीज आएगी जो उसको मजजूम करेगी? मुदारिया को मजजूम करेगी। जो आप अमर बता रहे हो ना, वो मुदारिया को मजजूम नहीं कर रही है, वो नेक्स्ट ऑलरेडी ए डिफरेंट वर्ब है, वो मुदारिया मजजूम नहीं है, वो अमर है। आपको समझ आ रही है मेरी बात? वो मुदारिया मजजूम नहीं है, अमर is not मुदारिया मजजूम, that is Amr. Ma'am asking fail मुदारिया वहीं पे है, वो फेल मुदारिया ही है, लेकिन वो मजजूम है। क्वेश्चन समझो आप। अमर, अमर is not fail, fail मुदारिया मजजूम, अमर is Amar, right? वो हम कैसे करते हैं उसको अलामत मुदारिया ड्रॉप करके यहाँ पे सुकून देके वो अमर बन गया हमारा। तो मुदारिया मजजूम नहीं, अमर is not मुदारिया मजजूम। I am saying मुदारिया की अपनी शिनाख्त इंटैक्ट है, ठीक है, तो कैसे वो और मजजूम है? Can you tell me?
याद रखना मैं बता रहा हूँ, ठीक है? पहली चीज़ जो मुदारे को मजजूम करेंगी that is ला उन्नाहिया।
लामे तालील ना है।
लाम तालील कहाँ से आ गया? That is ला उन्नाहिया।
sorry लामे लामे नहीं।
Can you can you remember this forever? ठीक है।
जी।
What is lam nahiya? La nahiya, what what it does? It makes मुदारिया मजजूम। यानी कि जहाँ पर भी आपको मुदारिया मजजूम से पहले ला आ गया ना, ला ला आ गया, that is ला नाहिया। Will not say la yadhhab, will say la tadhhab, because command हम सेकंड पर्सन को देंगे। आपको मेरी बात समझ आ रही है? ला तज़हब, it will be do not go for second person. आपको बात समझ आ रही है? मैं कह क्या रहा हूँ आपको कि समझ ही नहीं आ रहा, सर के ऊपर से जा रहा है। Are you there?
जी।
कहाँ जाते हो आप? <laughs> ठीक है। So what I am saying is, what I am saying is, मुदारिया को जो चीज मजजूम करती है वो है ला उन्नाहिया। ठीक है, ला उन्नाहिया, ला अन्नाहिया, ला अन्नाहिया। What is la annahiya do? It converts मुदारिया into मजजूम। मुदारिया की डिफॉल्ट केस क्या होती है?
मजजूम
वो मरफू हमेशा होता है, वो उसकी नेचुरल स्टेट है। लेकिन जब हमें इसको मजजूम करना हो या कौन सी चीज को मजजूम करती है, question can be like this, that is ला उन्नाहिया। ठीक है, पहली चीज ला उन्नाहिया। जिस तरीके से हमारा इन्ना नहीं आता सेंटेंस के ऊपर, इन्ना, इन्ना क्या करता है? एक तो एम्फेसिस देता है, सेंटेंस को एम्फेसिस दे दी और ग्रामेटिकली क्या कर दिया, मुब्तदा को मंसूब कर दिया। ठीक है, है ना?
मुब्तदा मंसूब कर दो। जी।
तो ला नाहिया जब आ गया, सेंटेंस को नेगेटिव कमांड कर दी और मुदारे को मजजूम कर दिया, खत्म। आपको समझ आ रही बात? दो चीजें होती है ना, एक तो ग्रामेटिकल चेंज होती है और मीनिंग में चेंज होती है। तो लाउ नाहिया इसी तरीके से क्या करेगा, नेगेटिव कमांड देगा ये, जिसको हम नेगेटिव कमांड बोलेंगे, prohibition. Better word is prohibition. Prohibit करना, prohibition, that's a better word to use. Prohibition, do not smoke, right? Do not do this, do not walk, do not sleep, <clears throat> right? Don't run, जिसमें नेगेटिव कमांड है प्रोहिबिशन किसी चीज की। ये तो मीनिंग हो गया, लेकिन ग्रामेटिकली क्या चीज करेगा ये? ये मुदारिया को मजजूम करेगा।
मजजूम।
Are you following me what I am saying? और नेगेटिव कमांड हम किसको देंगे? सेकंड पर्सन को देंगे, थर्ड पर्सन को थोड़ी दूँगा मैं, वो तो दूसरे को दूँगा ना मैं। इस वजह से this reason वो मैंने अभी लिखा था ला तज़हब, ला यज़हब नहीं लिखा था मैंने, वो तो मैं क्या बताऊँगा, या ला यज़हब थर्ड पर्सन को मैं कैसे कमांड दूँ? मैं कमांड दूँगा सेकंड पर्सन को, है ना? अरबिक में आप थर्ड पर्सन को भी कमांड दे सकते हो, लेकिन वो हम आगे पढ़ेंगे, ठीक है? अभी के लिए हम सेकंड पर्सन को ही कमांड देंगे, वो दूसरा दूसरा तरीका है।
जी।
खुद को भी कमांड दे सकता हूँ मैं, लेकिन अभी के लिए लाओ नाहिया जो है ना, वो मैं सेकंड पर्सन को दूँगा। वो सेकंड पर्सन में मेरे कितने बंदे आएँगे? छह बंदे आएँगे।
सेकंड अंता अंतुमा अंतुम अंति अंतुमा अंतुन्ना। बस इन छह पर्सन के ऊपर ला नाहिया अप्लाई होगा। Are you following me what I am saying
जी।
ये पहली चीज़ हो गई जो मुझे मुदारिया को मजजूम करेगा। What is the first thing आप कहे एक दिन मार्केट में चल रहे हो, आपको एक फ्रेंड मिल गई तो उसने आपको कहा, मुदारिया को कौन सी चीज़ मजजूम करेगी? तो what will be your answer be
ला नाहिया।
ला नाहिया राइट सिंपल अब समझ आ गया ना ये? ये पहली चीज़ है, ये पहली चीज़ है।
जी।
टोटल चार चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ। चार नहीं, मैं आपको तीन चीज़ें बता रहा हूँ जो मुदारिया को मजजूम करेगी, इसको कभी भूलना नहीं आप। पहली चीज़, ला नाहिया। वो हमें पता है फिर मजजूम कैसे होता है, वो वो सुकून आ जाता है, कहीं नून ड्रॉप हो जाता है, हस्फ नून, वो तो फिर कैसे होगा? लेकिन कौन सी चीज़ करेगी? जिस तरीके से फ़ी ने मजरूर कर दिया, इन्ना ने मंसूब कर दिया, इसी तरीके से कौन सी चीज़ मजजूम करेगी? वो पहली चीज़ कौन सी है? <clears throat> लाउ नाहिया।
नाहिया।
दूसरी चीज़ दूसरी चीज़ that is lump. What is it? Lam. Can you remember it?
जी।
मैं ये भी बताऊँगा लम करता क्या है, लेकिन पहले ये वर्ड याद रहा आपको? तो दो चीज़ें आपको याद रखनी है, ला अन्नाहिया और दूसरा लम।
जी।
तीन मैं बता रहा हूँ आपको फ़िलहाल, ठीक है? तो ला नाहिया समझ आ गया ना करता क्या है? ला नाहिया क्या करता है?
जी।
मुदारे के ऊपर आ गया नेगेटिव कमांड, ठीक है? अब लम करता क्या है? <clears throat> मेरे पास है वर्ड जहबा। जहबा इज़ मादी और मुदारिया।
माज़ी।
Just give me one minute. हाँ।
दादी बना भेज वाला बना मैं ये कर
जहबा इज़ मादी। जहबा means, what's the translation?
He went.
He went. अब मुझे बोलना है he did not go, ठीक है? नेगेटिव करना है इसको, कैसे करूँ मैं? मैं ला लगाऊँगा, है ना?
Ma.
मा लगाऊँगा मैं, very good. I put मा ज़हबा। What is the meaning of it? He did not go, past tense. Al मादी, हाँ मादी, this is मादी and this is negative मादी। मा ज़हबा, <clears throat> translation he did not go, ठीक है ना? ये ये समझ आ गई ये बात? ये तो अब पता है आपको। लेकिन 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 हमारे पास एक और टेक्निक है, एक और टेक्निक है कि पास्ट वाली एक्शन को हम नेगेटिव करें। एक और टेक्निक है, एक ये है, और उसके लिए हम सबसे पहले, और जो इससे ज़्यादा थोड़ी एम्फेसिस के साथ बोली जाती है और कुरान में एक्सटेंसिवली यूज्ड है वो तरीका, वो है कि आप मुदारिया ले आओ। क्या ले आओ? मुदारिया। करो इसको मुदारिया, इसको मुदारिया करो।
Yes,
यज़हबु, यज़हबु, यज़हबु आ गया ना, और इससे पहले लम लगाओ, और लम जब आ गया दो चीजें करेगा ये, ये मुदारिया को पास्ट की नेगेशन में ले जाएगा और इसको मजजूम करेगा, ठीक है। फी ने क्या किया था? मजरूर किया था और प्रपोजिशन था। इन्ना ने क्या किया था? एम्फेसिस की थी और एक्यूजेटिव में कर दिया था मंसूब। लम ने क्या कर दिया? यज़हबु के ऊपर जब लग गया ट्रांसलेशन में, पहले यज़हबु का मीनिंग क्या था? यज़हबु, he goes, he Goes और ही is going और he will go, तीनों ट्रांसलेशन है ना।
He he goes.
तो हम अभी फिलहाल के लिए ही गोज कर रहे हैं। ही गोज, लम यज़हबु, he did not go, past, exactly as मा यज़हब, this is one and the same thing. और इसने इसको क्या कर दिया? मजजूम। Are you following me? आपको ये चीज समझ आ रही है? और ये जो है ना, इसमें और उसमें थोड़ी सी फर्क ये है कि ये एम्फेसिस वाली है, लम यज़हब, वो हरगिज नहीं गया। एक होता है वो नहीं गया, दूसरा तो वो हरगिज नहीं गया। आपको समझ आ रही difference?
Hmm.
He did not go at all, we can say it like that, but हम ट्रांसलेशन में एट ऑल नहीं करेंगे because obviously at all तो यहाँ पे कुछ है नहीं। लेकिन हमें ये चीज समझनी है कि जब यज़हबु के ऊपर लम लग गया, वो पास्ट नेगेशन है और पास्ट नेगेशन एम्फेसिस के साथ है, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल मेरे पास है, मेरे पास एक वर्ब है, ठीक है, और ये वर्ब है मिसाल। क्या है? मिसाल। वलदा, what is a verb? वलदा। इसका मुज़ारे क्या आएगा?
ये
हाँ, क्या आएगा?
यलिदु।
यलिदु। क्यों आएगा यलिदु? यलिदु क्यों आएगा? Because वाव ड्रॉप हो जाएगा, यलिदु, ठीक है।
जी।
वलदा means to be born, right, past में, तो यलिद। सो जब इसके ऊपर लम आ गया तो क्या आएगा? लम यलिद, ठीक है। ये याद रखना एग्जांपल, लम यलिद। मैं आपको एग्जांपल दे रहा हूँ because you are familiar with it. Lump यलिद वलम यूलद, वो हम बाद में पढ़ेंगे वलम यूलद क्या था, बट लेकिन उसके ऊपर भी लम ही है। तो this is emphasis के साथ नेगेशन, ठीक है, लम यलिद, राइट। और what is यलिद? फेलुन मुदारियुन मजजूमुन, फेलुन मुदारियुन मजजूमुन। लेकिन जब मजजूम क्यों हो गया? Because of lump, ठीक है। आपको कोई क्वेश्चन ऐसे आ सकता है लम, ये ऐसा भी हो सकता है लिमा, लिमा, लाइक we have लिमाजा, lima लिमाजा था ना हमारा वाई, राइट।
हम्म, जी।
तो दूसरा है लम। तो you have to able to understand the difference between the two. ये, ये क्या आएगा? इंटरोगेटिव है और ये इंटरोगेटिव नहीं है। जिस तरीके से हम वहां पे नहीं करते थे जब कोई वर्ब आता, मन आता था हमारा, है ना, हमारा मन आता था ऐसे, तो हम होते थे ये मिन है कि मन, है ना, but you were able to identify it.
हम्म, hmm,
मन कब था? जब एक क्वेश्चन था। मिन था जब जैसे मिन आईना या there is no question, so you able to identify मिन। तो कभी ऐसा होगा कि इसके ऊपर ना कोई वोवल सिंबल नहीं होगा, वोवल साइन नहीं होगा। So you should be able to understand ये लिमा है, लिमा है या लम है। लम कैसे पता चलेगा? इसके बाद क्या होगा? मुदारिया मजजूम, ठीक है ना? और मुदारे मजजूम नहीं हो तो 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 क्या है? लिमा या लिमाजा, लाइक that we have. तो ये जो लम है, ये आप पहली चीज क्या करेगा? ये
ये मुज़ारिया को मजज़ूम करेगा।
मुदारे को मजजूम करेगा, ठीक है। और दूसरी चीज क्या करेगा? ये हमेशा मुदारे के ऊपर आएगा, उसको मजजूम करेगा और उसका ट्रांसलेशन पास्ट में ले जाए, पास्ट नेगेशन, नेगेशन का है ये, लेकिन पास्ट नेगेशन, जैसे मा ज़हबा लम यज़हब, ठीक है, एक ही एक ही है, one and the same thing, लेकिन थोड़ी सी इसमें ज्यादा एम्फेसिस है, ठीक है।
हम्म। हम्म।
और इसको आप अपनी नोटबुक पे मेंशन लिखो, हरगिज नहीं, हरगिज नहीं, because इससे आपको ये समझ आएगा ये एम्फेसिस वाली कमांड, एम्फेसिस वाली नेगेशन है, दोनों में इसमें हल्की सी एम्फेसिस ज्यादा है, ठीक है। वो हरगिज नहीं गया, लम यज़हब, ठीक है।
हम्म।
पास्ट, इसको प्रेजेंट और फ्यूचर ट्रांसलेट नहीं करना है, ये ट्रांसलेट मीनिंग को पास्ट में कर रहा है, लम यलिद, right? Are you following me?
जी।
तो ये हमारी दो हो गई, ठीक है, दो चीजें जो मुदारे को क्या करती है, मजजूम करती है।
मजज़ूम।
तो इसको क्या बोलेंगे हम? This is equal to negation. मैं हरगिज लिख रहा हूं यहाँ पे, हाँ, हरगिज, ये याद रखने के लिए, because वही चीज करनी है ना, मैं हरगिज नहीं, हरगिज नहीं, हाँ, हरगिज नहीं, इंपॉर्टेंट। तीसरी चीज जो है वो मुदारिया को मजजूम करती है। अभी के लिए वो अभी मत पढ़ो आप, वो मैं बाद में बताता हूँ आपको, ठीक है। अभी इन दोनों पे ऊपर आप फोकस करो, ठीक है, ला नाहिया और लम मजजूम। मंसूब भी हमने पढ़ा था, हमने देखा था इन्ना जब आता है और जो अपने लाम तालील जैसे आपने बता दिया, लेकिन टेक्निकली वो लाम तालील नहीं होता। ग्रामर ग्रामेरियंस हमेशा ही बोलते हैं कि it's not लाम तालील की वजह से वो मंसूब चला गया। वो कहते हैं वहां पे वहां पे था अन, वो अन मुदमरा था, हिडन अन जो वहां पे था उसने कर दिया, लेकिन हम ग्रामेटिकली वही बोलेंगे अन। पहले जब भी मैंने फॉर the first time वो चीज पढ़ी थी, मैंने कहा यार मुझे क्यों याद रखना है अन वहां पे है, तो लाम तालील याद रखता हूं मैं। लेकिन जब मैंने आगे आगे देखा तो मैंने बड़ी बड़ी ग्रामर बुक्स में यही देखा कि वहां पे वो सब यूज करते हैं, ये अन मुदमरा है, राइट, तो अन वहां पे है वही इसको कर रहा है। तो फिर मुझे भी अपना कॉन्सेप्ट चेंज करना पड़ा, वरना लेकिन वहां तक मैं हमेशा यही सोचता था मुझे क्यों ये है ही नहीं वहां पे, दिख ही नहीं रहा, तो मैं लामो तालील ही बोलूंगा, लामो तालील ही कर रहा है इसको। लेकिन फिर I saw in the books कि वो सब मेंशन करते हैं कि ये अन ही है। आपको समझ आ रही है मेरी बात?
जी।
हमारे लिए इतनी डिटेल में जाना अभी के लिए it's not, वहां पे हमें छेड़ना नहीं उस चीजों को, लेकिन हमें ये चीजें अभी याद रखनी है कि किस चीज से मुदारिया मजजूम होगा, किस चीज से मंसूब होगा और उससे क्या ट्रांसलेशन में चेंज आ जाएगी, वर्ड में क्या चेंज आ जाएगी उसमें, मीनिंग में, ठीक है। तो अभी के लिए हम मजजूम देख रहे हैं, ठीक है। मजजूम के अभी टोटल चार है इसमें, ठीक है, जो हमें पढ़ने हैं चार है।
अभी उसमें से दो हमने देख लिया, ठीक है? उसके बाद हम मंसूब भी डिटेल में देखेंगे, मरफू तो होता ही है। तो लेकिन अब क्वेश्चन यहाँ पे है, अगर हमारे पास है ट्रांसलेशन है <clears throat> he did not they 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 did not play they did not play अब इसको आप दो तरीकों से लिख सकते हो, लेकिन मैं बता रहा हूँ कि हम एम्फेसिस वाले, उन्होंने हरगिज नहीं खेला। फॉर एग्जांपल उर्दू में हम ऐसे बोलेंगे तो कैसे करेंगे इसको translate they did not play
ला।
ला। अब ला ही एक तरीका नहीं है नेगेट करने का। सबसे पहले आपको वर्ब देखना है, ठीक है? वर्ब क्या है यहाँ पे?
अच्छा लम लम करना
हाँ सबसे लम एग्जैक्टली ठीक है तो हम क्या करेंगे? लम लम लम। हमारा क्या है? Play what is the verb for play
लाइबा।
लाइबा और मुदारिया
यल अबू
यलअबु हाँ। कौन सा वाला बाब है ये? समिया, बाब समिया, सीना। सो <clears throat> लइबा यलअबु। यलअबु इसकी मुदारि, इसको प्लूरल क्या आएगा?
यल अबूना
यल अबूना तो यहाँ पे मैस्कुलिन ही है तो क्या आएगा? यल अबूना तो यल अबूना था वो अब यल अबूना यल अबूना ठीक है? तो लम आ गया तो क्या आएगा?
जी।
लम लम यल अबू राइट यल अबू
यल अबू जी।
आपको समझ आ रही है मेरी बात? अब ये होता है उन्होंने हरगिज नहीं खेला।
हम्म,
दूसरा तरीका इसका लिखने का? मादी में
ला यल मादी में अच्छा।
ला कहाँ से गया? मा।
जी जी मा मा।
मा क्या? मा
अ, लईबू।
लाइबू।
बु। अम्मी को अम्मी को।
आपको समझ आ रही है मेरी बात?
जी जी।
तो इन दोनों में फ़र्क क्या है? अगर आपको you you reading you doing tilawat and you come across these things तो you will be able to identify now right? आपको क्या करना है? लम के बाद you will find मुदारिया मजजूम और वो क्या होगी?
मुदारे मजज़ूम।
नेगेटिव होगी पास्ट ठीक है? और अगर माँ हो गई ये भी नेगेटिव है ठीक है? ये भी नेगेशन ही है और यहाँ पे सिंपल पास्ट खुद ही आ रहा है यहाँ पे पास्ट नहीं आ रहा है यहाँ पे मुदा अब सी जिस बंदे को ग्रामर नहीं पता होगा वो नहीं कर पाएगा नहीं उसको कैसे समझ आएगा? ये यल अबू यल अबू तो दिखाए गए तो प्रेजेंट है ठीक है? लेकिन लम की वजह से ये पास चला गया और एम्फेसिस इसमें ज़्यादा है। लम यल अबू उन्होंने हरगिज नहीं खेला ठीक है? ये होता है उन्होंने नहीं खेला उन्होंने हरगिज नहीं खेला। Are you following me?
Ji.
Can you write it down? Can you write down make any sentence based on it? दोनों मुझे चाहिए पास्ट भी और uh, मतलब ज़हाबा भी और ये ना मादी भी और मुदारिया में भी। Can you do it?
इजी इतना क्या डिफ़िकल्ट इजी है।
सर आप ही आप ही बोलो सेंटेंस।
नहीं नहीं आपको बनाना पड़ेगा मैं तो बोल सकता हूँ you have to make it yourself कोई भी वर्ब उठाओ सबसे पहले ठीक है? पिक एनी वर्ब और uh, कोई वर्ब बताइए। मैंने अभी वर्ब तीन बताया आपको नए आज। इसमें <clears throat> क्या बोलते हैं इसको? नाकिस में।
फ़अला।
हाँ?
अच्छा।
नाकिस में नाकिस में।
रआ।
Ra'a, right? Ra'a. Let's do it. Let's do baka, right? Let's do baka. Baka, right? So we have baka. Baka. <clears throat> इसका हमने मुदारे किया था? हाँ we did मुदारे राइट? नहीं किया था ना?
नहीं।
मुदारे किया था इसका? बका।
नहीं।
हाँ तो नहीं किया था ना तो इसी का करते हैं चलिए। बका। सो, हमें बोलना है बका मींस ही क्राइड तो मुझे बोलना है he did not cry simple है। अच्छा रॉय कीजिए आप। I think if you do not find it difficult ना रॉ अब हमें यहाँ पे पॉइंट क्या देखना है कि ये जो आ, ये जो हमारा नाकिस है ठीक है नाकिस में हम कैसे करेंगे इसको मजजूम? ये भी तो हमें देखना है। So you don't do it right now अभी मैं उसको डिटेल में आपको बताऊँगा। आप सिंपल सा साला जैसे आपने बोला उसको कीजिए। साला ठीक है? सो साला so we have they did not ask. So can you do it? Yeah, he did not ask. Do the simple one first. He did not ask. Huh? He did not ask.
Lam यसअल।
Lam yasal. Lam yes al. और you put it इसको कुर्सी ऐसे आएगी इस पे ऊपर हाँ when it comes in the middle. वहाँ पे अलिफ इसकी चेयर थी और यहाँ पे एक्चुअली या है लेकिन you do not put a या here. Lam yes al. So it means he did not ask. So they did not ask. Now you do they did not ask.
Lam यसअलू।
Lam yasalu. So हम क्या करेंगे यहाँ पे मैं आपको एक टेक्निक बताता हूँ ठीक है? सो आप क्या करेंगे? आप तीन कॉलम्स बनाएँगे। क्या बनाएँगे? Let me show you here.
तीन Column.
I'll show you here कैसे बनाना है तो क्या करना क्या है? तो we have the verb हम बेसिक करेंगे अभी फ़िलहाल because जब हमारे बेसिक स्ट्रॉन्ग हो गए then we'll be able to do advanced हाँ। पहले अपने बेसिक स्ट्रॉन्ग करने। तो है the verb सजदा हाँ। बहुत ही आसान सा वर्ब हमारा है सजदा। तो आपको क्या करना है सजदा सबसे पहले और ये आ गया मादी। फिर इसका करना है मुदारिया ठीक है?
हम्म,
यसजुदु यसजुदु। ठीक है, उसके बाद करना है मुदारिया मजजूम।
मजजूम।
तो इसको ऊपर लिखोगे आप ऐसे, मुदारिया मजजूम, सिर्फ़ मजजूम नहीं करना है, इसके साथ वो भी लिखना है किस वजह से। तो से लम यसजुद। आपको बात समझ आ रही है?
हम्म।
ठीक है, और इसके बाद आप इसका अमर भी करेंगे।
हम्म।
ठीक है, अमर कैसे होगा? अमर हल्दा अमर, हाँ बताइए अमर क्या?
अस
जी
इसजुद।
यही क्वेश्चन है ना, अमर थर्ड पर्सन पे नहीं आएगा, so you have to put a cross here.
तसजुद।
आपको समझ आ रही थी कितनी अच्छी इंपॉर्टेंट प्रैक्टिस है ये, right? You will be able to practice this. इसके ऊपर अमर अप्लाई नहीं होगा because ये थर्ड पर्सन है, तो यहाँ पे आपको क्रॉस करना है। <clears throat> वेरी गुड एक्सरसाइज। इसी तरीके से आप आएँगे सजदा सज सजदत सजदता, हाँ तो ये अब बीच में मैंने छोड़ दिया, ये नहीं पता नहीं कहाँ से पहुँच गया। सजदता, तो आप बताइए इसका मुदारिया।
सजदता।
हम्म
एक मिनट।
सेकंड पर्सन, ये सिंपल है। Second person, what is the second person को मैं बताऊँगा मुदारिया फॉर the second person. यसजुदु की गर्दान करिए, यसजुदु, यसजुदानी, यसजुदूना, तसजुदु, तसजुदानी,
यसजुदूना। तसजुदानी। तसजुदु।
तसजुदु, इतना आसान है, तसजुदु, तसजुदु है ना। अब कीजिए मुदारिया मजजूम, क्या आएगा?
लम
लम,
तसजुद।
लम तसजुद। ठीक है, अब बताइए अम्र,
तसजुद।
तो ता कहाँ से आ गया? अम्र में तो मुदारिया, ये तो ड्रॉप होती है अलामत मुदारिया।
हाँ जी। नहीं है।
तो सबसे पहले, सबसे पहले क्या करना है? हाँ, सबसे पहले क्या करना है? अलामत मुदारिया ड्रॉप करनी है और इसको सुकून देना है।
ड्रॉप।
तो क्या होगा? ये बनेगा ऐसे, लेकिन हम इसको पढ़ नहीं पाएँगे।
सुद।
So will good, will put हमज़तुल वसल, सो विल बी उसजुद, because दम्मा है ना, तो विल बी उसजुद।
इसजुद।
तो यहाँ पे कसरा कब आएगी?
जी।
जब यहाँ पे कसरा हो या यहाँ पे फतहा हो। आपको फॉलो कर रहे हो मेरे को, मैं क्या कर रहा हूँ?
हम्म। जी।
ठीक है, <clears throat> तो विल बी उसजुद, उसजुद। What is the translation of उसजुद? सजदा कर, हाँ, डू द सजदा।
सजदा।
अब इसको यही करना है, ठीक है, और कोई एक रॉकेट साइंस नहीं है, ठीक है।
हम्म।
अब मैं आपको एक और एग्जांपल देता हूँ, इसी का एक और आगे बढ़ते हैं। सजद तुम, सजद तुम, कैन यू डू सजद तुम? सजद तुम पास्ट है, और मुदारिया क्या आएगा इसको?
सजदतुम is second person plural masculine right?
जी।
तो सेकंड पर्सन
तो तसजुदु तसजुद
हाँ तसजुदून है ना?
तसजुदु
तसजुदून।
जी।
अब इसको कीजिए लम लगाइए मजजूम कीजिए।
लम तसजुदु तसजुदु
लम तस जुदू लम तस जु दू नून ड्रॉप हो जाएगा हज़्फ़ नून।
जुदु।
सो I define तसजुदू फ़िअलुन मुदारिउन मजजूमुन बिहज़्फ़ नून। Are you following me? फ़िअलुन मुदारिउन अब करिए इसको कमांड।
जी।
पहले देखना कमांड अप्लाई है कि नहीं। कमांड अप्लाई है सेकंड पर्सन है। तो कैसे बन जाएगा अम्र?
तसजुदु।
तसजुदू कहाँ से होगा? इसको ड्रॉप ड्रॉप करो ना ता ता मर इसको।
इसजुदु उसजुदु।
उसजुदू उसजुदू। कंफ्यूजन हो रहा है कुछ? कंफ्यूजन नहीं हो रहा है लैक ऑफ़ प्रैक्टिस से ठीक है? आपको कोई कंफ्यूजन नहीं है आपको प्रैक्टिस नहीं है इसकी ठीक है ना? आप इसकी प्रैक्टिस कीजिए आप देखिए you will be और मैं आपको चार वर्ब्स दे रहा हूँ चारों के चारों वर्ब्स में आपको ये करना है ठीक है? अमर जहाँ पे होगा वहाँ पे क्रॉस सिर्फ़ सेकंड पर्सन पे छह आपके वर्ब्स बनेंगे जहाँ पे अमर आएगा ठीक है? अंत अंतुमा अंतुम अंत्य अंतुमा अंतुना बस that's it बाकी सब में क्रॉस। मुदारिया मजजूम में सिंगुलर में क्या होगा? सुकून आ जाएगा और आपका प्लूरल में और डुअल में हज़्फ़ नून होगा ठीक है? आपको बात समझ आ रही है?
जी। जी।
लेकिन फेमिनाइन प्लूरल में वैसे ही रहेगा because वो मबनी है तो you do it ठीक है? हमने ऐसे कर दिया और मैं आपको वर्ब्स दे रहा हूँ बस यही करना है आज ठीक है?
जी।
लेकिन ये करना है ठीक है? ये कॉन्जुगेशन आपकी स्ट्रांग होनी चाहिए you should be able to mentally mapping ऐसी होनी चाहिए कि the moment you come across वो भी अब वहाँ का है इतना फास्ट वो तभी होगा when you do practice और ये कर सकते हो आप ऐसा ये नहीं है you will not be able to do.
जी।
So <clears throat> let's do the verb let me just see if I have any verbs here. आसान से वर्ब्स जो होंगे आप ही की बुक में देखते हैं हम ठीक है? <clears throat> So we have the verb आप करेंगे जलसा हाँ? जलसा गसला ठीक है?
हम्म।
और आप करेंगे ज़ाहिका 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 और भी है दखला इंपॉर्टेंट वर्ब दखला हाँ? दहिका दखला दखला। मैं छह वर्ब्स दे रहा हूँ जितना आप कर सकते हो उतना आप कीजिए। And you will be daraba important daraba daraba हाँ? Daraba and रफा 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 इज़ यरफाउ। ठीक है ठीक है।
फ़ऊ।
तो इनका हमें क्या करना है? इनका हमें पहले वाले कॉलम में मादी की गर्दान लिखनी है, दूसरे वाले कॉलम में एक पेज पे एक आ जाएगा आपका, ठीक है। दूसरे में आपको मुदारिया की गर्दान, एक ही पेज पे लाना एक को, ऊपर से नीचे तक <clears throat> ये, उसके बाद मुदारिया, put a line in between, ठीक है, लाइन ऐसे डाल के स्केल से, और मुदारिया ऐसे स्केल आ गई, मुदारिया मजजूम की स्केल आ गई, लम लेकिन साथ लिखना है इसके, ताकि याद रहे कि लम है, इसको लम को ड्रॉप नहीं करना है।
जी।
लम <clears throat> ऊपर आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो, ला नाहिया स्लैश लम, हाँ, ताकि आपको याद रहे मजजूम किससे होगा, बिकॉज जब आपका मंसूब आएगा ना तब और भी आ जाएंगे, फिर इंसान को कंफ्यूज होता है कि लम से मंसूब हो रहा था कि मजजूम हो रहा था। आपको समझ आ रही है मेरी बात? तो this will be a readily available tool kit for you, right, kind of that thing, tool box for you. <clears throat> फिर जब हम मुज़ारिया मंसूब करेंगे, ठीक है, अभी इसको सॉलिड होने दो हम दिमाग में, उसके बाद हम करेंगे, बिकॉज वरना दो तीन चीजें आती है ना, फिर याद ही नहीं रहता है मंसूब हो रहा था कि मजजूम हो रहा था, ठीक है। सो यू विल डू मजजूम और उसके बाद यू विल डू अमर, ठीक है, दैट्स इट।
जी। हम्म,
इन सब का आप करोगे, अब जितने कर सकते हो आज उतने करो, ठीक है। टुमारो इंशाल्लाह we will just go ahead and build upon it further, लेकिन ये क्लियर होना चाहिए तभी हम आगे बढ़ पाएंगे, ठीक है। And this is clear to you. मैं ये नहीं कह रहा हूँ you will be able to grasp 100% of it, इसमें टाइम लगता है, but at least you should be able to know what's happening here, ठीक है। ये नहीं कि ऑल ऑफ अ सडन मुझे करना क्या है यहाँ पे, ये प्रैक्टिस से होगा। It all depends on you how much you practice, ठीक है। जिस तरीके से फूड खाना इंपॉर्टेंट है हर दिन, इसी तरीके से हर दिन कम से कम एक कंजुगेशन करनी जरूरी है, ठीक है। Even if you give 5 minutes, अभी के बाद, अभी के बाद ना मैं आपको ये चीज कह रहा हूं, अभी के बाद do not spend even one single day without opening your notebook और डूइंग समथिंग, राइटिंग एनी सेंटेंस। आप दिन के 5 मिनट स्पेंड करो, but do, do not you know let any day go without touching this, otherwise you will forget it. आपने इतनी मेहनत की है ना इसके ऊपर, तो उसके ऊपर इंशाल्लाह बिल्डअप ही करना है, ठीक है, पीछे नहीं जाना, आगे ही बढ़ना है, ठीक है ना इंशाल्लाह।
जी। जी।
So we'll go ahead and finish the session and इंशाल्लाह we'll meet tomorrow.
हाँ, जी।
हाँ, सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिक व नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंत व नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम।
वालेकुम।